हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको कुछ टिप्स बताने वाली हूँ जो आपके किचन के काम को बहुत ही आसान कर देगा। तो ये मैं पहली टिप्स बताने वाली हूँ कि जैसे कि कभी-कभी बहुत लेट होता है तो रात को ही सब्ज़ी काट के रख लेते हैं कि सुबह के नाश्ते में खाने में आसानी हो। तो जब हम आलू या कोई भी सब्ज़ी इस तरह से छिल के काट के रख लेते हैं तो काला पड़ जाता है। तो ऐसा ना हो कि काला ना पड़े, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि कटी हुई सब्ज़ी में एक चम्मच नमक डाल करके और उसके ऊपर से पानी डाल देना है कि जिससे कि पानी और नमक की वजह से ये सब्ज़ी काली नहीं पड़ेगी और आप इसको लंबे टाइम तक के इस तरह से स्टोर करके रख सकते हैं। कि जब भी सब्ज़ी इस तरह से काटेंगे तो जैसे ही तैसी बिल्कुल ताज़ी बनी रहेगी। तो कोई भी सब्ज़ी आप इस तरह से काट के पानी और नमक के साथ मिला करके रख लें और जब भी इसको यूज़ करना है तो आपको इसी तरह से ताज़ी और हरी सब्ज़ी आपको मिल जाएगी। बाकी का ये जो हमारा दूसरा टिप्स है तो ये है कि जो ब्रेड होती है बीच का हिस्सा तो हम यूज़ में ले लेते हैं और जो किनारे का हिस्सा होता है लास्ट वाला जला हुआ वो पड़ा रह जाता है और ब्रेड के आगे और पीछे का जो ये रहता है पीस वो भी रह जाता है। तो इसको आप फेंकें ना, यूज़लेस नहीं है बल्कि ये यूज़फुल है। तो इसको मैं बताऊंगी क्या करना है जो आपके किचन में ये भी यूज़ हो जाए। तो जैसे कि इसको क्या करेंगे हम, ये हिस्से को मिक्सी में रख करके पीस के पाउडर बना लेंगे, यानी कि ब्रेड क्रम्स। तो ब्रेड क्रम्स जब रहेगा तो कभी भी आपको किचन में खाने में जैसे यूज़ करते हैं तो उसमें काम आएगा ये। तो इसको मैं सबसे पहले क्या करूँगी, पीस लूँगी, फिर आगे मैं बता रही हूँ कि क्या करना है। ये देखिए हमने इसको पीस के ब्रेड क्रम्स बना लिया है। इसको थोड़ी देर हवा में रख देंगे, सूख जाएगा। इसको डब्बे में भर के रख लेंगे और जब भी इस तरह से ब्रेड के पीछे का हिस्सा बच जाए तो इसको रख लें और इसको खाने में जैसे यूज़ करते हैं तो आपको मार्केट से नहीं लाना पड़ेगा, बल्कि आपको घर पे ही तैयार मिल जाएगा। ये मेरी तीसरी टिप्स है। इसे मैं बताने वाली हूँ कि जो नींबू हम लोग लेके आते हैं मार्केट से बिल्कुल ताज़े हरे, तो कुछ दिन के बाद क्या होता है फ्रीज़ में रखने के बावजूद ये ख़राब होने लगता है, सड़ जाता है, दाग धब्बे पड़ जाते हैं। तो आप इसको फ्रीज़ के अंदर किस तरह से स्टोर करके रखें। ये देखिए जो बैग है ये इसके अंदर ऑक्सीजन भी पास होती रहती है। तो इस तरह का बैग आपके यहाँ ज़रूर पड़ा रहता है, क्योंकि मार्केट से कोई सामान लाओ तो इस तरह से बैग में भी मिलता है। तो आप इसमें क्या करें, इसको रख लें और फिर फ्रीज़ के अंदर रखें, जिससे कि कम से कम पंद्रह से बीस दिन तक के इसमें कोई भी दाग धब्बे नहीं लगेंगे। इस तरह से पैक करके इसको कभी भी यूज़ करें।
ये मेरी टिप्स नंबर फोर है। मैं ये बताना चाह रही हूँ आपको कि कभी-कभी ऐसा होता है कि अंडा बॉईल करते टाइम वो टूट जाता है। तो ये देखिए, ये वाइट विनेगर है, आप देख लीजिए इसका नाम। तो वाइट विनेगर यूज़ करने से क्या होगा, आपके अंडे आपस में टकरा के फूटेंगे नहीं और इससे क्या होता है, पानी एकदम से सॉलिड हो जाता है, भारी हो जाता है, जिसकी वजह से अंडे पे इसका असर होने की वजह से कि अंडा टूटता नहीं है। तो जब भी आप अंडा बॉईल करें तो थोड़ा सा वाइट विनेगर ज़रूर डाल लें उसमें, जिससे क्या होगा कि आपके जो अंडे हैं अच्छे से उबल के तैयार हो जाएंगे, टूटेंगे नहीं, जिससे कि टूटने से ख़राब दिखता है, उसके अंदर पानी भी चला जाता है, वो बेलज़्ज़त हो जाता है और देखने से भी ख़राब लगता है। तो इससे बचने के लिए यही करना है कि आप जब भी अंडा बॉयल करें तो विनेगर का यूज़ करें। देखिए बिल्कुल टूटा नहीं अंडा, मैं आपको निकाल के दिखा भी दी हूँ। तो बिल्कुल अंडे एकदम से अच्छे से उबल गए हैं। तो जब भी इस तरह से अंडा उबालना हो, बिना टेंशन के आप कुकर में उबालें या फिर इस तरह से पतीले में उबालें, तो विनेगर का यूज़ ज़रूर करें। ये देखिए, ये मेरी टिप्स नंबर फाइव है। तो मैं ये बताना चाह रही हूँ कि कभी-कभी ऐसा होता है, खाना बनाने के बाद पता चलता है कि सब्ज़ी में नमक ज़्यादा हो गया या मिर्ची ज़्यादा हो गई है, तो खाना बेलज़्ज़त हो जाता, फेंकने में जाता है। तो ऐसा ना करते हुए मैं बता रही हूँ कि इसका क्या करें। ये देखिए, मैं तीन तरह से बताऊँगी। ब्रेड क्रम्स, भीगी हुई सूजी ये है, और तीसरा क्या है, दही है। तो इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ आप यूज़ कर लें, दो चम्मच, आपका खाना बिल्कुल अच्छा सा हो जाएगा। नमक जो मिर्ची तेज़ है वो एकदम फीकी हो जाएगी। तो मैं बताऊंगी कि दही अगर जो इसमें यूज़ करें, जैसे कि ये सब्ज़ी में नमक तेज़ है, मिर्ची तेज़ है, या दोनों में से कोई एक भी चीज़ तेज़ है, तो आप उसमें दो चम्मच इस तरह से दही मिला लें। दही मिलाने से आपका ये जो ग्रेवी है थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा और इससे टेस्ट थोड़ा और अच्छा हो जाएगा। तो मिर्ची, नमक या दोनों में से कोई एक ही चीज़ ज़्यादा हो गया है तो आप दही का यूज़ कर सकते हैं, या फिर इसमें दो चम्मच ब्रेड क्रम्स डाल दें, या फिर मैदा, सूजी या फिर बेसन का यूज़ कर लें। दो चम्मच डाल करके इसको अच्छे से पका लें, जिससे कि इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और आपकी ग्रेवी जो है थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी पकाने के बाद, और टेस्ट ख़राब नहीं होगा बल्कि अच्छा ही हो जाएगा। देखिए इस तरह से आप करें तो आपको कभी भी मिर्ची तेज़ वाला खाना या नमक तेज़ वाला खाना फेंकना नहीं पड़ेगा, बल्कि वो यूज़ में ही आ जाएगा। इसको थोड़ी देर पकाने के बाद उतार लेंगे, बिल्कुल खाने जैसा एकदम रेडी है।
तो इस तरह का आप ज़रूर ये टिप्स मेरा ज़रूर यूज़ करके एक बार देखें कि इसको आ, क्या करना। ये मेरी टिप्स नंबर सिक्स है कि जब भी हम लोग मार्केट से ज़्यादा सामान ले आते हैं, जैसे कि मिर्ची ये बहुत ज़्यादा आ गई, ये तो मैं थोड़ा करके आपको बता रही हूँ कि बहुत ज़्यादा मिर्ची आप ले आए हैं तो वो सड़ने लगती, ख़राब होने लगती है, तो आप इसकी जो जड़ है वो तोड़ दें, यानी उसकी डंठल निकाल दें, उसको धो करके और सूखा होने के बाद उसको स्टोर करके रखें। कि एक मैं बता रही हूँ, बैग दिखा रही हूँ आपको, इस तरह के बैग में जैसे कि हरी मिर्ची, नींबू और हरी मटर, ऐसी सब चीज़ें इस तरह के बैग में करके रखें, जिससे कि आपकी मिर्ची तरोताज़ा रहेगी, बिल्कुल ख़राब नहीं होगी, मुलायम भी नहीं होगी, ना ही ये लाल होगी। तो फिर जब भी इस तरह से ज़्यादा सामान आ जाए तो इस तरह के बैग में रख करके स्टोर कर लें और लंबे टाइम के लिए उसको हरा बना के रखें और एकदम फ्रेश रहेगा ये, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इस तरह से पैक कर लें और इसको फ्रीज़ में रख लें लंबे टाइम के लिए। ये देखिए मेरा टिप्स नंबर सेवन है। मैं ये बताने वाली हूँ कि कभी-कभी ऐसा होता है चाय बनाओ और चाय के अंदर का जो दूध होता है वो फट जाता है, तो चाय फेंक दी जाती है। तो ऐसा नहीं, बल्कि मैं बता रही हूँ ऐसा क्यों हो रहा है कि ये देखिए जब भी चाय बनाते हैं लोग तो अदरक भी पहले से डाल देते हैं। तो अदरक आप कभी भी पहले से यूज़ ना करें। इस चाय के फटने के दो वजह हो सकती है, या तो फिर आप अदरक पहले डाल देती हैं या तो फिर आपका दूध पहले से ही ख़राब होता है। तो सबसे पहले आप चाय की पत्ती, शक्कर डालें और जब चाय पकने लगे तब आप अदरक का यूज़ करें, तब आपकी चाय बिल्कुल नहीं फटेगी। मैं जैसे कि अभी अदरक पहले डाल दी हूँ, तो अभी ये जो मेरी चाय पकना चालू होगी तो आप देख सकती हैं कि ये चाय के अंदर का जो दूध है वो फट जाएगा। मैं करके दिखाने वाली हूँ, बिल्कुल आप देखते रहें कि चाय जो है ये जो बन रही है ये फट जाएगी, क्योंकि देख देख सकते हैं आप कि ऊपर के ऊपर आ रहा है ये। और मैं भी चम्मच में लेकर के दिखा रही हूँ आपको कि ये चाय फट जा रही है। तो इसके लिए आप कभी भी जब भी चाय बनाएं तो अदरक पहले ना डालें। ये देखिए फटी हुई चाय आपके सामने है। तो अदरक का यूज़ करने से पहले दूध फट जाता है, चाय ख़राब हो जाती है। तो आपको जब भी चाय बनाना है तो पहले दूध जब पकने लगे तो उसके अंदर शक्कर, चाय की पत्ती डालने के बाद सबसे लास्ट में आप अदरक डालें। अदरक डालने के बाद भी आप दो से तीन मिनट बना लें तो चाय आपकी अच्छी परफेक्ट तैयार हो जाएगी। आपने चैनल को।